हाय फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग मंथली परफॉर्मेंस रिपोर्ट, जिसे जो है मंथली स्टैटिक रिपोर्ट से के भी नाम से जानते हैं और मंथली रिपोर्ट के भी नाम से जानते हैं, तो वह किस प्रकार से उसमें जो है मैन आवर्स निकालते हैं, तो मैन आवर्स किस प्रकार से निकालते हैं उसके बारे में जानेंगे। जैसे आप जो है जो है वर्कर्स या जो भी काम करने वाले लोग हैं, आदमियों का मैन आवर्स कैसे निकालते हैं, ट्रेनिंग्स कोई भी देते हैं उसका मैन आवर्स कैसे निकालते हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में हम इस वीडियो में बात करेंगे। तो ये मैन आवर्स, तो हम स्टैटिक रिपोर्ट बनाते हैं, उसमें जो है हमारे कार्य क्षेत्र में जो है हमारे यहाँ साइट पर कितने लोग कार्य करते हैं उसका मैन आवर्स कैसे निकालते हैं उसको सबसे पहले देखते हैं। तो मैन आवर्स का जो है फार्मूला होता है, तो man hour equal to total number of employee into twenty six into nine. तो 26 जो है देखिए यहाँ पे क्यों लिया गया, क्योंकि जो है यह जो है हमारा महीने में जो है 30 दिन होता है, 30 दिन में जो है चार जो है संडे आ जाते हैं, तो ऐसे में जो है हम लोग जो है 26 डे पकड़ते हैं। इसमें देखिए ये नाइन, नाइन कहाँ से लिया गया, यह बीओसीडब्ल्यू एक्ट से लिया गया। बीओसीडब्ल्यू एक्ट में जो है चैप्टर नंबर सिक्स में दिया गया है, सेक्शन नंबर 28 में, तो उसमें बताया गया है fixing hour of working day, इसमें लिखा गया है। यदि आप महाराष्ट्र रूल्स में देखते हैं 2007 में, तो उसमें चैप्टर नंबर 8 में दिया हुआ है, यह रूल्स नंबर 47 में दिया हुआ है। इसमें लिखा गया है work shall be required or allowed to work for more than nine hour a day or 48 hours a week. तो इसमें लिखा गया है नाइन आवर्स ए डे, तो मतलब जो है अगर आप किसी कार्य को अलाउ करते हैं तो उसमें जो है नाइन आवर्स जो है उसको काउंट किया जाता है। तो इसके हिसाब से हमने जो है यहाँ पे नाइन पकड़ा है। अब जो है तो मैन आवर्स, मैन आवर्स कैसे निकालते हैं, मैन आवर्स इक्वल टू होता है total number of employee into twenty six into nine. तो ये हमारा जो है फार्मूला है। तो ये जो है हम इसमें क्या करते हैं, हमारा total number of employee, total number of employee हमने जो है यहाँ पे जो भी हमारे वर्कर्स हैं, स्टाफ है, सबको मिला के जो भी लोग कार्य करते हैं उनको हमने पकड़ा है। तो हमने यहाँ पे 300 पकड़ा है, इंटू हमारा 26 है, 26 हो गया, इंटू 9 है, 9 हमारा जो है यहाँ पे पकड़ लेते हैं। अब इसको मल्टीप्लाई करते हैं, 300 इंटू ट्वेंटी करते हैं तो हमारा आ जाता है seven thousand eight hundred into nine आ जाएगा। अब अगर हम इसको मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा आ जाएगा 70,200। यह हमारा जो है safe man hours आ गया। तो इस प्रकार से जो है आसानी से हम जो है मल्टीप्लाई करके अपना safe man hours निकाल सकते हैं। दूसरा है मैन आवर्स फॉर टीबीटी। तो जो टीबीटी ट्रेनिंग से लेते हैं उसका मैन आवर्स कैसे निकालते हैं, टीबीटी का मैन आवर्स कैसे निकालेंगे, तो man hours of TBT equal to total number of attendees into duration in minute upon sixty. अगर इसको हम करेंगे तो हमारा आसानी से निकल जाएगा। सपोज हमने टोटल नंबर ऑफ अटेंडीज हमने पकड़ लिया है 500 लोग, 500 लोगों को जो है हमने टीबीटी ट्रेनिंग किया है, 500 लोगों को टीबीटी ट्रेनिंग दिया है। इनटू हमारा होगा ड्यूरेशन कितना दिया, 10 मिनट। हमको यह ध्यान रखना है कि ये ड्यूरेशन जो है टीबीटी का, कुछ लोग जो है 40 मिनट, 45 मिनट, एक घंटा पकड़ते हैं। कभी भी टीबीटी ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 15 मिनट होना चाहिए, इससे अधिक टाइम का नहीं होना चाहिए। अगर आप इससे ज़्यादा टाइम लेते हैं तो समझ लीजिए कि आप स्पेशलाइज कुछ जो है अलग ट्रेनिंग दे रहे हैं, वो ट्रेनिंग काउंट होता है, वो टीबीटी नहीं होता। तो टीबीटी ज़्यादा से ज़्यादा 10 से 15 मिनट का होना चाहिए। तो यहाँ पे हमने जो है लिखा है टोटल नंबर ऑफ अटेंडीज हमारा कितना है, 500 हमने पकड़ा है कि 500 लोगों को हमने महीने भर में ट्रेनिंग दिया है, टीबीटी कंडक्ट किया है। इसके बाद इंटू टेन हो गया, 10 मिनट दिया था इसके लिए 10 हो गया अपान 60। अब इसको अगर हम मल्टीप्लाई करते हैं तो हमारा इक्वल टू हो जाता है 5000 अपान 16। अब इसको अगर हम डिवाइड करते हैं तो हमारा आ जाता है 83.33 आवर्स। तो हमने कितना जो है ट्रेनिंग दिया, कितना आवर्स, 83 आवर्स हमने इतने लोगों को जो है मिला के सबको 83 आवर्स जो है हमने ट्रेनिंग दिया, टीबीटी कंडक्ट किया। तो ये हमारा जो है टीबीटी का जो है आवर्स आ गया, इतना घंटा हमने ट्रेनिंग दिया है। इसके बाद होता है ट्रेनिंग आवर्स। ट्रेनिंग आवर्स जो स्पेशलाइज ट्रेनिंग आप अलग से जो ट्रेनिंग देते हैं, जिसमें समय जो है एक घंटा, डेढ़ घंटा, दो, दो घंटा, पैंतालीस मिनट, तीस मिनट, जो भी टाइम आप लेते हैं, तो उसको जो है यहाँ पे आप निकालेंगे। उसको कैसे निकालते हैं, training hours equal to attendees into duration in minutes upon sixteen. यहाँ पे देखिए हमने जो है महीने भर में तीन ट्रेनिंग अटेंड किया था, एक दस का था, एक सात का था और एक तेरह का। ये तीन जो है तीन बार ट्रेनिंग लिया था, इतना लिया था, तो हमारा ये प्लस करने के बाद जो है थर्टी आ गया, तीस आया तो इंटू सिक्सटीन हो गया, सिक्सटी मिनट हो गया, अपान सिक्सटी हो गया। यहाँ पर हमने ड्यूरेशन सिक्सटी इसके लिए पकड़ा है क्योंकि कोई भी अगर स्पेशलाइज ट्रेनिंग हम लोग अलग से कोई भी चीज़, किसी भी चीज़ के विषय में ट्रेनिंग देने के लिए जाते हैं तो कम से कम जो है एक घंटा लगता है, इसलिए हमने जो एक घंटा से अधिक भी लगता है, लेकिन हमने यहाँ पे एक घंटा पकड़ा है, इसलिए ड्यूरेशन हमारा सिक्सटी मिनट अर्थात एक घंटा है। तो इसके बाद जो है इसको हम मल्टीप्लाई करते हैं तो सिक्सटी और सिक्सटी जो है कट जाता है, इसके बाद हमारा बचता है थर्टी, तो थर्टी इक्वल टू हमारा कितना आ गया थर्टी, अर्थात जो है थर्टी तीस आवर्स जो है हमने लोगों को ट्रेनिंग दिया। तो ये हमारा इस प्रकार से ट्रेनिंग आवर्स भी निकल जाता है। तो दोस्तों इस प्रकार से हम जो है अपना man hours, TBT man hours और ट्रेनिंग मैन आवर्स आसानी से निकाल सकते हैं। अगर यदि हमें जो है किसी भी फॉर्मेट को भरना है या हमको मंथली रिपोर्ट बनाना है या किसी को बताना है तो इस प्रकार से calculation करके आसानी से निकाल सकते हैं। Thank you दोस्तों फॉर वॉचिंग this video.